आरएसएस ने नरेंद्र मोदी को पहले प्रधानमंत्री घोषित किया, जनता ने बाद में चुना। इसलिए मैं कहता हूं कि नरेंद्र मोदी आरएसएस का रखा हुआ प्रधानमंत्री है। कि मोदी जी एक मुखौटा है। आरएसएस के ब्राह्मणों ने नरेंद्र मोदी नाम का मुखौटा लगाया हुआ है। हम लोग देखते हैं, हमें लगता नरेंद्र मोदी है, मगर पीछे से आरएसएस के ब्राह्मण सारा का सारा कार्यक्रम चला रहे हैं। इसकी वजह मोदी जी जो है ये इनडायरेक्ट पूंजीपतियों की गवर्नमेंट चला रहे हैं। सामने से हमें दिख रहा मोदी जी चला रहे हैं, मगर पीछे से तो अंबानी का ही सारा कार्यक्रम चल रहा है। तो अंबानी के लिए ही मोदी जी काम कर रहे हैं, देश की जनता के लिए मोदी जी काम नहीं कर रहे हैं। पहला काम तो नरेंद्र मोदी ने ये किया कि जानवरों की गिनती का आदेश दिया, मगर ओबीसी की गिनती का आदेश नहीं दिया। दूसरा काम नरेंद्र मोदी ने ये किया, 314 बच्चे ओबीसी के जो आईएएस की परीक्षा पास कर गए थे, उनकी नियुक्ति को क्रीमी लेयर के नाम पर रोक दिया। तीसरा काम मोदी जी ने किया, ओबीसी के बच्चों की स्कॉलरशिप बंद कर दिया। चौथा काम मोदी जी ने किया कि ओबीसी को बजट में कोई उनके विकास के लिए कोई प्राविधान ही नहीं किया। तो ये नरेंद्र मोदी जी अपने को ओबीसी कहते हैं, मगर ओबीसी के पक्ष में कोई फैसला नहीं करते, ओबीसी के विरोध में ये सारे फैसले करते हैं। ओबीसी को संख्या के अनुपात में रिजर्वेशन देना चाहिए था, दिया नहीं। जिनका 80% कब्जा है उनको 10% दे दिया।
मोदी जी कहते हैं कि सबका साथ सबका विकास, वो नारा दे रहे हैं और सरकार जनता मानने को तैयार भी खड़ी है, तो आप क्या करेंगे? आपके जो कह रहे कैडराई काम कर रहे हैं आप लोग।
मेरा ये कहना है कि मोदी जी एक मुखौटा है। आरएसएस के ब्राह्मणों ने नरेंद्र मोदी नाम का मुखौटा लगाया हुआ है। हम लोग देखते हैं, हमें लगता नरेंद्र मोदी है, मगर पीछे से आरएसएस के ब्राह्मण सारा का सारा कार्यक्रम चला रहे हैं। इसकी वजह से पिछड़े वर्ग के विरोध में सारे डिसीजन आ रहे हैं। तो हम लोग पिछड़े वर्ग के लोगों को ऑर्गेनाइज कर रहे हैं इसके विरोध में। कि नरेंद्र मोदी ने ओबीसी के नाम पर कहा कि मैं पिछड़ा हूँ, फिर कहा मैं नीच जाति का हूँ, फिर कहा मैं चाय बेचने वाला हूँ। तो हमारे लोगों को लगा कि नरेंद्र मोदी पिछड़ा भी है, नीच जाति का है, ब्राह्मणों ने हम लोगों को भी नीच बनाया, मोदी को भी नीच बनाया, और फिर चाय बेचने वाला है, तो हम पिछड़ी जाति के लोग भी गरीब हैं, मोदी भी गरीब है, तो हमारा कल्याण हो जाएगा। मगर कोई कल्याण तो हुआ नहीं। जब कोई कल्याण नहीं हुआ तो अपना कल्याण करने के लिए हम लोग ऑर्गेनाइजेशन बना रहे हैं और आंदोलन की तैयारी कर रहे हैं।
हमको जहाँ तक जो हमारा अनुभव बोल रहा है कि ये हम जहाँ रहते हैं वहाँ तमाम मुसलमान रहते हैं और अभी तक ऐसा जैसे वो लग नहीं रहा है कि मुसलमान हमारा कुछ नुकसान कर रहा है, जितना कि इस गवर्नमेंट में हमारा नुकसान हुआ। हमारे बच्चे जो शिक्षा से विरक्त हो जाएंगे और नौकरी से हटाए जा रहे हैं, तो हमको लग रहा है कि ये सरकार ही हमारी नहीं है और जिस उम्मीद से हमने सरकार बनाई थी, इसलिए हमको जो है ये मूवमेंट चलाना पड़ रहा है ओबीसी के लिए।
कई सारी चीज़ें सरकार ने मोदी जी बिना कहे प्राइवेट किया, कहते हैं कि सरकारी लोग काम नहीं करते, क्या ऐसा है?
जानबूझकर जो सरकारी सेक्टर हैं उसमें जो है उसको नुकसान किया जाता है और उसके बाद उसको प्राइवेट किया जाता है। प्राइवेट इसलिए किया जाता है, सस्ते दाम पर पूंजीपतियों को दिया जाता है और चुनाव में पार्टियां उनसे चंदा लेती हैं, तो इसकी वजह से पूंजीपतियों को बेचा जा रहा है। और इसका दूसरा कारण ये है कि जो S C S T O B C को रिजर्वेशन है वो गवर्नमेंट सेक्टर में है, पब्लिक सेक्टर में है, तो वो उसको बेच देते हैं, तो हमारा जो प्रतिनिधित्व है, हमारा जो रिजर्वेशन है वो ख़त्म हो रहा है, ख़त्म किया जा रहा है। आरएसएस ने नरेंद्र मोदी को पहले प्रधानमंत्री घोषित किया, जनता ने बाद में चुना। आरएसएस ने नरेंद्र मोदी को पहले प्रधानमंत्री घोषित किया, जनता ने बाद में चुना। इसलिए मैं कहता हूं कि नरेंद्र मोदी आरएसएस का रखा हुआ प्रधानमंत्री है। जो मोदी जी की गवर्नमेंट है 2014 की और 2019 की, वो ईवीएम के घोटाले से आई हुई गवर्नमेंट है। तो जनता मोदी जी के विरोध में है, ईवीएम सेटिंग मोदी जी के पक्ष में है, तो इसकी वजह से ईवीएम से मोदी जी प्रधानमंत्री बने। और उत्तर प्रदेश में केशव मौर्य को आगे किया था मुख्यमंत्री पद के लिए बीजेपी ने, उप बना करके चुप कर दिया। योगी आदित्यनाथ को मुख्यमंत्री बना दिया। योगी आदित्यनाथ ने इतने साढ़ छोड़ दिए पूरे उत्तर प्रदेश में, सारे किसान पिछड़े वर्ग के, उनकी फसल योगी के साढ़ खा रहे हैं। और इतना ही नहीं, अभी तो पिछड़े वर्ग के लोगों को बताया रामराज लाएंगे। अब रामराज में यादव मारे जा रहे हैं, रामराज में पटेल मारे जा रहे हैं, रामराज में कुशवाहा मारे जा रहे हैं, रामराज में पाल मारे जा रहे हैं, रामराज में पासी मारे जा रहे हैं। तो ऐसा रामराज तो पिछड़े वर्ग के लोगों को नहीं चाहिए था। तो जब क्रिमिनल आदमी को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा तो क्राइम रेट तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो इसकी वजह से उत्तर प्रदेश में आज बिहार से भी ज़्यादा आज की तारीख में उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था के हालात खराब है। सुप्रीम कोर्ट को मानना पड़ा कि उत्तर प्रदेश में जंगल राज है। सुप्रीम कोर्ट ने दो बार।